हेलो दोस्तों, Kamai Ka Adda यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम बात करेंगे एक ऐसे शानदार ब्रेकिंग न्यूज़ के बारे में जिसकी अनाउंसमेंट दोस्तों खुद इंडिया के यूनियन ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर जो नितिन गडकरी जी है उनके तरफ से यहाँ पर डिटेल प्रेजेंट की गई है और जो डिटेल है उसका तगड़ा बेनिफिट इंडिया के यहाँ पर दो कंपनियों को मिलने वाला है। और अनाउंसमेंट ऐसा है देखिए कि जो इंडिया में ट्रक वगैरह चलते हैं, जो यहाँ पर हम सभी को पता है कि अलग-अलग कैटेगरी के ट्रक है देखिए, तो उनके कैबिन जो होते हैं उसके अंदर ड्राइवर के लिए अभी एयर कंडीशनर जो यहाँ पर एसी जिसे हम कहते हैं वो यहाँ पर लगाना मैंडेटरी रहेगा जो ट्रक manufacturing कंपनी करते हैं उनके लिए। अभी ये जो अपडेट है इसके बारे में यहाँ पर हम पूरी जानकारी लेने वाले हैं और मैं आपको यहाँ पर कंपनियों के नाम भी बताऊंगा जो इंडिया के अंदर सुपर बिजनेस करते हैं vehicle air conditioner manufacturing के अंदर। कैसे यहाँ पर बेनिफिट्स मिलेंगे इन कंपनियों को और कंपनियों के अंदर कितना पोटेंशियल है। देखिए, सिर्फ यहाँ पर हमें न्यूज़ आई है बोलकर निवेश करना ये बिल्कुल हमारा मोटिव नहीं रहना चाहिए। हमें समझ कर लेना पड़ेगा इनके लिए कितना एनवायरनमेंट अच्छा है और एयर कंडीशनर का जो यहाँ पर बेनिफिट इनको यहाँ पर किस तरीके से मिलेगा वो भी यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। वीडियो अच्छा लगे, मेरे एफर्ट पसंद आए तो ज़रूर दोस्तों लाइक सब्सक्राइब करना Kamai Ka Adda इस यूट्यूब चैनल को, जिससे आपको यहाँ पर ऐसे latest video free of cost में यहाँ पर मिलते रहेंगे। आप ज़रूर कमेंट में आल्सो बताइए कोई क्वेश्चन क्वेरीज आपके माइंड में यहाँ पर हो तो। यहाँ पर हम दोस्तों पहले न्यूज़ को अंडरस्टैंडिंग कर लेते हैं जिससे हमें यहाँ पर पता चलेगा कि किस तरीके से बेनिफिट्स मिलने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पर जैसे नितिन गडकरी जी तरफ से बताया गया, जो भी यहाँ पर अनाउंसमेंट उन्होंने किए उसका सबसे ज़्यादा हमें पहले इम्पैक्ट देखने को मिला अंबर एंटरप्राइजेज इस कंपनी के ऊपर। तेरह परसेंट की तेज़ी इस कंपनी में दिखाई दी। उसके पीछे रीज़न क्या बताया गया, देखिए government mandates air conditioner installation in truck driver compartment. तो यहाँ पर मैंडेटरी किया गया है, यानी कि जो भी यहाँ पर अनाउंसमेंट है देखिए वो कोई छोटे मोटे पर्सन ने नहीं किए हैं। इंडिया के जो ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर है नितिन गडकरी जी, उनका अनाउंसमेंट यानी कि फाइनल अनाउंसमेंट होता है, आप सभी जानते हैं। और वो कितना ज़्यादा यहाँ पर एक्टिवली काम करते हैं और उनकी जो क्वालिटी है आप सभी को ज़रूर पता होगी। इंडिया का इंफ्रास्ट्रक्चर जो इन्होंने यहाँ पर डेवलप किया है वो काफ़ी ज़बरदस्त तरीके से है और यहाँ पर आप सभी डिटेल्स पढ़ सकते हैं।
अभी यहाँ पर मैं कंपनियों के नाम बताता हूँ जो इस सेक्टर में बहुत अच्छे से काम करते हैं। तो देखिए यहाँ पर अंबर एंटरप्राइजेस और सुब्रोस नाम की जो कंपनी है, ये दो कंपनीज लीडिंग है। और जो फर्स्ट कंपनी देखिए सुब्रोस लिमिटेड, ये कंपनी काफ़ी आउटस्टैंडिंग बिजनेस करती है। इसका पर्टिकुलर यही बिजनेस है कि जो भी ऑटो इंडस्ट्रीज है उनको एयर कंडीशन प्रोवाइड करना, चाहे कोई भी व्हीकल रहने दो, छोटा बड़ा अलग अलग टाइप का, उन सभी को ये कंपनी एयर कंडीशनर से रिलेटेड यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग कर कर प्रोवाइड करती रहती है फैसिलिटीज़। और इसी वजह से इस स्टॉक के अंदर हमें 20% का अपर सर्किट लगते हुए नज़र आया है। ये कमाल की बात है दोस्तों, इतना बड़ा यहाँ पर जो परफॉर्मेंस इस स्टॉक में दिखाई दिया उसके पीछे रीज़न ही है। पाँच दिनों के अंदर इतना सुपर रिटर्न और पिछले एक महीने में 34% का रिटर्न कमा कर दिया। अच्छे खासे रिटर्न इसने यहाँ पर जनरेट किए और एक बड़ा ब्रेकआउट 400 का लेवल क्रॉस कर कर इसने दिखा दिया है। और जैसे दोस्तों यहाँ पर हम इसके पाँच साल के रिटर्न भी देखेंगे तो कंपनी ने बहुत ज़्यादा टाइम यहाँ पर स्पेंड किया है 200 और 400 के बीच में। अभी एक बड़ा ब्रेकआउट दिखाई दिया है और हम थोड़ा भी कंपनी के बारे में भी समझ लेते हैं। सुब्रोस लिमिटेड जो कंपनी है वो कंपनी करती क्या है और किसके अंडर चलती है वो भी हमें समझना पड़ेगा। देखिए Subros limited was incorporate 1985 as a joint venture public limited company with Surya family of India, 36.79% ownership and जो यहाँ पर डेंसो कॉरपोरेशन जापान है उनके पास है 20% की यहाँ पर ओनरशिप, यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं। And Suzuki Motors corporation Japan उनके पास है देखिए इस कंपनी की 11.96 ओनरशिप। तो इसकी ओनरशिप आपको पता होनी चाहिए किसके अंडर चलती है कंपनी। अभी यहाँ पर इसका काम क्या, इसका जो बिजनेस है उसको तो समझना पड़ेगा। Is engage in the business of manufacturing and supply auto air conditioning product for all auto maker in passenger commercial vehicle space के अंदर। तो इसका यहाँ पर बिजनेस आपको ये जो मैं वर्ड बता रहा हूँ इससे समझ में आ गया होगा। और ये कंपनी जो सुब्रोस लिमिटेड है ये इंडिया की लीडिंग और लार्जेस्ट एयर कंडीशनिंग कंपनी है इंडिया के अंदर। तो इस कंपनी को बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। मैं कहूँगा कि आप बाकी किसी कंपनी पर नज़र रखें या ना रखें, बट इस कंपनी पर ज़रूर रखें। ये कंपनी अभी यहाँ पर स्मॉल कैप की देखिए 2832 करोड़ का इसका मार्केट कैप है। पी रेशो 59 पर ट्रेड कर रहा है। रिटर्न ऑन इक्विटी एंड जो रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है वो कुछ उतना खास नहीं है, बट कंपनी हो सके उतना इम्प्रूव करने की कोशिश में है। डे फ्री है, इसका कोई प्रॉब्लम नहीं है।
अभी यहाँ पर हम जैसे कंपनी के शेयर होल्डिंग को देखें तो हमें कुछ और भी पता चल सकता है। अब यहाँ पर आप देखेंगे तो जो प्रमोटर की बात आ रही है तो उनके पास 36% का स्टेक है और डीआईएस जो उनके पास 13 यानी कि 13% और एफआईएस के पास देखिए 32%। अभी आपको एक बड़ी बात मैं समझाना चाहूँगा इस वीडियो के यहाँ पर अंदर, आप ज़रूर जो हो सके उतना अंडरस्टैंडिंग करने की कोशिश करना। आप एफआईएस का स्टेक देखेंगे तो जून 2022 में कुछ भी नहीं था, कितना 0.72 था, वो डायरेक्टली कितना हो गया है 32%। ये कमाल क्यों हो गया? क्योंकि देखिए पब्लिक ने माल बेचा और यहाँ पर सिर्फ खरीदा किसने, देखिए एफआईएस ने और डीआईएस ने, यानी कि पब्लिक का जो यहाँ पर 49% का स्टेक था वो सीधा यहाँ पर एफआईएस ने खरीद लिया, क्योंकि आने वाला समय इस कंपनी के लिए कितना ब्राइट है वो जानते हैं और इसलिए उन्होंने पोजीशन भी इस कंपनी में बना ली है। तो इसका फ़ायदा आप ज़रूर ले सकते हैं सुब्रोस लिमिटेड का। अब ये तो बात हो गई, बट यहाँ पर हम जैसे इसके रिजल्ट की बात करें तो कंपनी में यहाँ पर ग्रोथ है या नहीं है, तो मार्च 2023 के जो क्वार्टर फोर के रिजल्ट थे उसके अंदर यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी का रेवेन्यू बढ़ चुका है 9.5% से, इनकम भी बढ़ रहा है धीरे धीरे। थोड़े मार्जिन की अनसर्टेनिटी है, यहाँ पर मार्जिन से रिलेटेड अपडेट नहीं है, बट निगेटिव ट्रेंड में अभी मार्जिन है। देखिए यहाँ पर जो फ्लक्चुएशन है मार्केट के अंदर, जो भी यहाँ पर सिचुएशन है आप सभी जानते हैं, उसका तो इम्पैक्ट रहा है। बट एक कमाल की बात यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा कि कंपनी के अंदर जो यहाँ पर बोरिंग है वो ना के बराबर, यानी कंपनी डेट फ्री है। रिजर्व फंड अच्छा खासा है कंपनी के पास अभी फ़िलहाल। और एक यहाँ पर अच्छा एडवांटेज है कि कंपनी के जो प्रॉफिट की ग्रोथ अच्छी है, थोड़ा फ्लक्चुएशन ज़रूर है बट कंपनी निगेटिव नहीं है। सेल्स इंप्रूव हो रही है लगातार, आप पिछले काफ़ी समय से देख सकते हैं, जैसे कि 2020 से भी देखेंगे तो देखिए यहाँ पर आपको नज़र आएगा सेल्स यहाँ पर कंटिन्यू इंप्रूव हो रही है और कंपनी आगे बढ़ने की तैयारी में है। तो सुब्रोस लिमिटेड को आप थोड़ा ट्रैक कीजिए, ऐसा नहीं कि अभी निवेश करना है, कंपनी पर हमारा काम है नज़र रखना और जैसे मौका मिले वैसा बेनिफिट कमाने की कोशिश करनी चाहिए। देखिए बहुत समय से इसने यहाँ पर अपना टाइम दिया है, मैं आपको बताना चाहूँगा 2017 से लेकर इस स्टॉक ने 2018 तक का यहाँ पर जो चार्ट पैटर्न देखेंगे तो 200 से 400 में बीच का यहाँ पर परफॉर्मेंस किया था। उसके बाद में करेक्शन और करेक्शन 2018 से लेकर 2023 तक ये कंपनी कुछ भी ज़्यादा परफॉर्म नहीं की। अभी इसके लिए बहुत कुछ इन्वायरमेंट क्रिएट हुआ है बेनिफिशियल, तो इसके ऊपर नज़र रखना हमारा काम है। अभी नेक्स्ट जैसे यहाँ पर हम बात करें अंबर एंटरप्राइजेस की, तो इसको भी यहाँ पर फ़ायदा मिलने वाला है और इसके अंदर ब्रेकआउट हमें देखने को मिला है। काफ़ी समय से ये भी स्टॉक एक लिमिटेड रेंज में ही परफॉर्म किया।
अभी यहाँ पर इसके अंदर एबिलिटी तो अच्छी है, आप सभी जानते हैं, सिर्फ एक करेक्शन में चल रहा है जो यहाँ पर मार्केट की सिचुएशन है उसके वजह से। तो इस स्टॉक पर भी आप नज़र रख सकते हैं। अंबर इंटरप्राइजेस भी अच्छी कंपनी है air conditioner manufacturing के अंदर, या आउटसोर्सिंग और जो अलग अलग टाइप के एसी होते हैं एयर कंडीशनर उसका मैन्युफैक्चरिंग करती है। इसको भी फ़ायदा मिलेगा क्योंकि देखिए ट्रक ड्राइवर की जो एसी होती है वो अलग सिस्टम की होती है, तो हो सके उतना ये भी मैन्युफैक्चरिंग करेंगे तो इनको भी फ़ायदा वैसा मिल जाएगा। तो इसलिए यहाँ पर जैसे आज जो अनाउंसमेंट हुआ उसके बाद में इसके अंदर तेज़ी देखने को मिली, इसका मतलब इसको भी फ़ायदा मिलने वाला है। ये सभी चीज़ें इसके अंदर तेज़ी के थ्रू दिखाई दे रही है। तो I hope आप समझ रहे हैं कि क्या-क्या हो रहा है और कैसे बेनिफिट लेने चाहिए। जो न्यूज़ थी वो तो मैंने कवर की, साथ ही उसके अंदर के बेनिफिट भी आपको बता दिए। Thank you so much.